Hey everyone, I have a confession to make. I was an addict. I was addicted to my cell phone. मुझे भी cell phone addiction था। And do let me know in the comments अगर ये चीजें आपके साथ भी हो रही हैं। घड़ी घड़ी अपने फोन को चेक करते रहते हो, टच करते रहते हो, कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है फिर भी हर मिनट उसको टच करके चेक करना है। Cycling through the same apps, WhatsApp है, इंस्टाग्राम है, Facebook है, स्नैपचैट है, यूट्यूब है, घड़ी घड़ी वही ऐप्स खोल खोल के देख रहे हो, कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, कुछ नया नहीं हुआ है, फिर भी चेक करते रहना है। एंड फिर एक बार स्क्रोलिंग शुरू कर दी, इंस्टा हो गया, Facebook हो गया, रील्स हो गया, टिकटॉक हो गया। टिकटॉक तो अभी खैर इंडिया में नहीं चलता है, लेकिन एक बार स्क्रोल करना शुरू कर दिया तो कहीं आधा पौना घंटा तुम्हारा घुस जाएगा उसमें, पता नहीं चलता है। These are all symptoms of cell phone addiction. And, uh, ये जो आज का लेक्चर है ना, वो दिल के बहुत करीब है, because जितनी सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं खुद उन चीज़ों को फेस कर चुका हूँ, उन चीज़ों से गुजर चुका हूँ। तो जो भी आपको बातें बताऊंगा सारी की सारी सच है एंड मैंने खुद फेस करी हुई है। एंड अगर कोई बच्चा है, कोई स्टूडेंट है जो इस cell phone addiction से, internet addiction को फेस कर रहा है, तो please do let me know in the comments. उसके ऊपर भी अलग से वीडियो बना सकता हूँ, how to overcome all of these things, मैंने किस तरह ओवरकम की है वो सारी बातें आपको मैं बता सकता हूँ। Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने शुरू किया था social health from SSC class 10 science 2 chapter number 9, जिसका देखेंगे Lecture 2। Lecture 2 will be the last lecture. सारी बातें, सारी कहानियां यहां पर हम खत्म कर देंगे and lecture 2 will be based on page 103 से लेके 107। टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे questions end of the lecture मैंने डाल रखे हैं फॉर प्रैक्टिस, जरूर उनको देखना, सॉल्व करने की कोशिश करना, बहुत ईजी है। And if you are new to the channel, subscribe करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। We also have a Telegram channel जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, फटाफट जाके ज्वाइन कर लो। बिहाइंड द सीन चीजें हैं वो हो गई, नोट्स हो गए, लाइव लेक्चर्स का शेड्यूल्स, अपडेट्स, सब कुछ वहां पे पोस्ट करते रहता हूं। अब आपको ना थोड़ा मैं पास्ट में लेके जाता हूं। देखो, एक जमाना था नाइंटीज, ये फोटो नाइंटीज का है, नाइंटीज का बॉम्बे है, काफी नॉस्टैल्जिया फील होता है देख के। I am a nineties kid, I was born in 1995। अब उस जमाने में ना यार स्मार्टफोन तो दूर की बात है यार, इन्वेंट भी नहीं हुआ था, इन्वेंशन भी नहीं हुआ था। घर पे सिर्फ एक छोटा सा टीवी था, पूरा परिवार साथ में बैठ के देखता था। एंड एक कंप्यूटर भी था छोटा सा, विंडोज 98 चलता था उसके ऊपर। आप लोगों ने विंडोज 98 देखा भी नहीं होगा, ठीक है, बहुत पुराना है, बहुत पुराना। इंटरनेट वगैरह भी नहीं था। मतलब आज के टाइम में आपके सामने जितने डिस्ट्रैक्शंस हैं, वो कोई भी डिस्ट्रैक्शंस हमारे टाइम पे नहीं थे, कुछ भी नहीं था। लोग एक्चुअली मिलते थे, सारे बच्चे शाम को ग्राउंड में जाते थे, खेलते थे, क्रिकेट वगैरह खेलते थे। अब ऐसा नहीं है कि आज बच्चे नहीं खेलते, खेलते हैं, लेकिन उस जमाने में जितने बच्चे ग्राउंड में दिखते थे, आज के टाइम पे उतने बच्चे आपको नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं जो घर पे बैठे अपना फोन लेके घुसे हुए हैं फोन के अंदर, ठीक है। क्रिकेट हो गया, लगोरी हो गया, डॉग एंड द बोन खेलते थे, गोटी खेलते थे। गोटी खेली आपने कभी?
बहुत कम लोगों ने, बहुत कम लोगों ने खेली होगी शायद, ठीक है। फिर तुम फ़ोन में जो लूडो किंग वगैरह खेलते थे, उस ज़माने में लूडो का एक्चुअल बोर्ड आता था, सांप सीढ़ी होता था उसके पीछे, सारे बच्चे मिलकर झुंड बनाकर खेलते थे। अलग माहौल था, अलग लोग थे, एक्चुअली मिलते थे, सोशलाइज करते थे, कम्युनिकेट करते थे। लेकिन आज के टाइम पे यही सारी चीज़ें तुम घर बैठकर अकेले कर सकते हो। बस अपना फ़ोन खोलो, फ़ोन में सारी दुनिया, पूरी दुनिया तुम्हारे सामने आ जाती है। जो देखना है देख सकते हो, जो करना है कर सकते हो, जो खेलना है खेल सकते हो, पूरी दुनिया तुम्हारे मुट्ठी में है। अच्छी बात है, टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो चुकी है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं ना। Something is going very very wrong, कुछ तो गलत हो रहा है यहां पर। अगर दोस्त मिलते भी हैं, सारे दोस्त अपना फोन लेकर फोन के अंदर घुसे हुए एक दूसरे की शक्ल भी नहीं देख रहे हैं, कुछ तो गलत हो रहा है यहां पर। Our lifestyle has changed to some extent, some extent नहीं, huge extent. Our lifestyle has changed to a huge extent in this age of technology. तो बात करते हैं about communication media and excessive use of modern technology. ये लोग ने क्या बोला है, nowadays excessive, unnecessary and irrational use. Excessive मतलब बहुत ज्यादा, अननेसेसरी मतलब बिना जरूरत का, एंड इरैशनल मतलब फालतू का। Excessive, unnecessary and irrational use of modern technology and communication media. Communication media मतलब सोशल मीडिया, जहां पर आप लोगों से मिलते हो, बात करते हो, कम्युनिकेट करते हो, इंटरैक्ट करते हो। सिंपल भाषा में तुम्हारा WhatsApp, Instagram, Facebook, Snapchat, YouTube, everything, ये सब क्या है, Communication Media है। अब इसके एक्सेसिव यूज से क्या होगा, it is becoming a sensitive issue through the view point of social health. काफी सारे लोगों की social health डैमेज होती है, अफेक्ट होती है because of excessive use. ठीक है, अब आपने ऐसे लोग कभी ना कभी कहीं ना कहीं देखे होंगे लाइफ में, है ना, फोन में चिपके हुए हैं पूरा दिन। Now people spending time with their cell phone for several hours, घंटों तक फोन में घुसे हुए हैं। These people are unaware of the surrounding. आजू बाजू क्या हो रहा है अपने, ये इनको पता नहीं होता। मेरे साथ खुद एक बार हुआ था, अभी दस पंद्रह दिन पहले की बात है। रास्ते पे चल रहा हूं, किसी का अर्जेंट मैसेज आया, रिप्लाई करना था, तो मैं ऐसे नीचे देख के चल रहा था, एंड रास्ते पे किसी डॉगी ने ऐसा मस्त थोड़ा सा केक छोड़ रखा था, मैंने केक को कट किया, मेरा हैप्पी बर्थडे हुआ। ठीक है, लेकिन ये छोटी सी बात है, इसमें ज्यादा कुछ डैमेज नहीं हुआ। लेकिन एक्चुअली में बहुत सारे लोग ट्रैफिक में रास्ता क्रॉस कर रहे हैं, फोन चला रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, फोन चला रहे हैं, एंड ऐसे में बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते हैं, ये हमें पता है, न्यूज़ वगैरह में आते रहता है, हमने खुद देखे हैं। ठीक है, ये एक बात हो गई। एंड एक्सेसिव यूज से काफी सारे फिजिकल प्रॉब्लम्स भी होते हैं, सच एज टायर्डनेस। ये सारे मैंने खुद कहीं ना कहीं कभी ना कभी फेस किए हुए हैं। अभी तुम्हारा बॉडी फिजिकली नहीं थका है, देखो तुम पूरा दिन बैठे थे, फोन लैपटॉप जो भी था तुम बैठ कर यूज कर रहे हो, बॉडी नहीं थक गया है, तुम्हारी आंखें थक चुकी है, तुम्हारा ब्रेन थक चुका है, पूरा दिन स्क्रीन को घूर रहा है, उसकी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर रहा है, आंखें जलने लगती हैं, स्ट्रेन आ जाता है बहुत ज्यादा। ठीक है, तुम्हारा सर दुखने लगेगा।
रातों की नींद हराम हो जाएगी, इंसोम्निया, दो दो तीन तीन चार चार बजे तक उल्लू की तरह जाग रहे हो, नींद नहीं आ रही, सो नहीं पा रहे हो। यह तो अभी भी होता है मेरे साथ। फॉरगेटफुलनेस, चीजें भूल जाते हो, इंपॉर्टेंट काम भूल जाते हो, इंफॉर्मेशन भूल जाते हो, ठीक है, दिमाग से निकल जाएगा, याद नहीं आएगा, फॉरगेटफुलनेस ये भी होता है। टिनिटस, टिनिटस मतलब क्या? Ringing sensation, ringing sensation in the ear. मान लो पूरा दिन मैंने ईयरफोन डाले हुए हैं, जोर जोर से गाने बजाए फुल वॉल्यूम पे बेस के साथ, एंड फिर जब ईयरफोन्स निकालूंगा तो कान में ऐसा ऐसा मच्छर के जैसा आवाज आएगा, ringing sensation in the sound, कान बज रहे हैं तुम्हारे, इसको बोलते हैं टिनिटस, ये भी होता है, ठीक है। पूरा दिन अगर तुम फोन पर भी बात कर रहे हो ना, दो दो तीन तीन घंटे तक फोन पे बात कर रहे हो, उसके वजह से भी ये हो सकता है, ठीक है। अच्छा, फिर प्रॉब्लम्स इन विजन, आंखों पे स्ट्रेन आया हुआ है, आंखें जल रही हैं, तो तुम्हें धुंधला धुंधला दिखाई देगा, ठीक है, ब्लर दिखाई देगा, क्लियर नहीं दिखेगा, ये भी होता है। जॉइंट पेन, पूरा दिन फोन ऐसे पकड़ा हुआ है हमने, टिक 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 टाइप कर रहे हैं, तो तुम्हारे थम्स दुखेंगे, तुम्हारी रिस्ट दुखने लगेगी। काफी सारे लोग फोन इस तरह पकड़ते हैं ना, तो तुम्हारी जो पिंकी फिंगर होती है ना, छोटी फिंगर, यहाँ पे हल्का सा डेंट आ जाता है, डिफॉर्मिटी हो जाती है एज कंपेयर टू ये वाली। देखो अब यहाँ से आई डोंट थिंक क्लियरली दिखेगा, इस वाली फिंगर में ना थोड़ा डेंट आ चुका है, बिकॉज मैं भी पूरा दिन फोन इस तरह ही पकड़ता हूँ, ठीक है। ये एक बात हो गई। फिर अगर मैं फोन बहुत ज़्यादा बात कर रहा हूँ इस तरह, तो मेरा शोल्डर दुखेगा, एल्बोज दुखेंगे, ठीक है। सो के अगर मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, इस तरह मैंने फ़ोन पकड़ा हुआ है, तो भी मेरा शोल्डर दुखेगा, रिस्ट दुखेगा, एल्बो दुखेगा, तो जॉइंट पेन होने वाला है। एंड बहुत लोग पूरा दिन ऐसा नीचे देखकर फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, तो उनके नेक पे स्ट्रेन आने वाला है, नेक दुखने वाली है। ये सारी फिजिकल प्रॉब्लम्स हमने देखी है, आपने भी देखी होगी, आपको पता होगा, ठीक है। एक और बात, radiations penetrate the bones of children more effectively than the bones of adults. हमारा जो फोन है वो रेडिएशंस रिलीज करता है। फोन का जो नेटवर्क है वो क्या है? रेडिएशन है, रेडियो वेव्स है। एंड ये रेडिएशंस हमारी हड्डियों के अंदर जा सकता है, हड्डियों को पेनिट्रेट कर सकता है। लेकिन एडल्ट की जो हड्डियां हैं, मेरी जो हड्डियां हैं, उनको ये रेडिएशंस उतना ज्यादा अफेक्ट नहीं करेगा, बिकॉज मेरी हड्डियां ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं, ग्रो हो चुकी हैं। लेकिन जो बच्चे हैं छोटे, उनकी जो हड्डियां हैं वो बन रही हैं ना, डेवलप हो रही हैं, तो रेडिएशंस छोटे बच्चों की हड्डियों को ज्यादा डैमेज कर सकता है, ज्यादा अफेक्ट कर सकता है, वीक कर सकता है, ठीक। अच्छा, फिर ये लोग ने क्या बोला है, people continuously using computer and internet become solitary. Solitary मतलब क्या? अकेले हो जाते हैं, डिटैच हो जाते हैं, लोगों से दूर हो जाते हैं, ठीक है। एंड आजकल आपको पता है एक बिंज वॉचिंग एडिक्शन भी चल रहा है। बहुत सारे लोग टीवी सीरीज, मूवीज इनको देखने में पागल हो गए हैं, इनके पीछे पागल हो चुके हैं। हमारे पास नेटफ्लिक्स है, प्राइम है, हॉटस्टार है, यूट्यूब है, एप्पल टीवी प्लस है, हुलू है, वूट है, क्या क्या नहीं है यार। इतनी सारी स्ट्रीमिंग सर्विसेज अवेलेबल हैं एंड लोग पागल हो चुके हैं टीवी सीरीज और मूवीज के पीछे।
एंड ये जो टॉपिक है ना वो सीधा यहां आके लगता है, बिकॉज टेंथ तक I was a very good student, बहुत पढ़ता था, बहुत अच्छे मार्क्स आते थे। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करता, ठीक है, कोई पूछता है तो मैं बताता भी नहीं हूँ, बिकॉज वो एक जो समय था ना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, वो एक थोड़ा सा बुरा समय था मेरे लाइफ का। एग्जाम के जस्ट एक दो महीने पहले की बात है, मैंने एनिमे देखना, एनिमे पता है ना, कार्टून वगैरह होता है, वो देखना शुरू किया एंड इतना ज़्यादा एडिक्शन ख़राब हो चुका था। I was watching Naruto at that time. काफ़ी अच्छा एनिमे है, एनिमे में कोई गड़बड़ नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन एज अ पर्सन मैं उसके पीछे इतना पागल हो चुका था, पूरा दिन सुबह से लेकर रात तक बीस पच्चीस एपिसोड देख रहा हूँ, दो दो दिन नहाता नहीं था, एक ही बस जगह पे पड़ा रहेगा, सुबह से लेकर रात तक कंटिन्यूसली देख रहा है, देख रहा है, देख रहा है। मेरी मम्मी परेशान, मेरे घर वाले परेशान, मम्मी ने लैपटॉप तोड़ दिया था इसी यू नो जो भी प्रॉब्लम थे तभी उसमें। तो ये चीज़ से मैं गुजर चुका हूँ खुद। एंड ये जो यहाँ पे कहा जा रहा है ना कि पीपल बिकम सॉलिटरी, काफ़ी अकेला हो गया था, दोस्त वोस्त नहीं थे, दोस्तों से बात नहीं हो रही थी, सबसे दूर हो गया था, ठीक है। तो वेरी रियल जो हमने खुद फेस किया हुआ है। These people cannot establish harmonious relations with relatives and other members of the society. Harmonious relations मतलब क्या? अच्छे रिलेशन, दूसरे लोगों के साथ अच्छे रिलेशन बिल्ड नहीं कर पाते, ठीक। एंड धीरे धीरे habitually these people become self centred. Self centred मतलब क्या? सिर्फ खुद का सोचेंगे, दूसरे के लाइफ में क्या हो रहा है, उनके साथ क्या हो रहा है, इसके बारे में मुझे कोई चिंता नहीं है, मैं सिर्फ मेरा सोचता हूँ, सेल्फिश हो गया हूँ, सेल्फ सेंटर्ड, ठीक है। एंड फिर एक और बात यहाँ पे बोली है, अगर एक दो साल के छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर वो फोन को एडिक्टेड हैं, ठीक है, पूरा पूरा दिन उसके ऊपर कुछ कुछ वीडियो देख रहे हैं, है ना, फोन को छोड़ ही नहीं रहे हैं, तो ऐसे जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर प्रॉब्लम्स लाइक ऑटिज्म डेवलप हो सकती हैं, ठीक है। अब ऑटिज्म जो डिसऑर्डर है ना, वो बाय बर्थ होता है, जो ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं वो बाय बर्थ उनके अंदर वो डिसऑर्डर होता है। लेकिन यहां पर ये जो बच्चे एक्सेसिव फोन यूज कर रहे हैं उनके अंदर भी ऑटिज्म दिख सकता है। मतलब क्या, उनके अंदर ऑटिस्टिक बिहेवियर आ सकता है थोड़ा सा, मतलब ये बच्चे बहुत ज्यादा जिद्दी हो जाएंगे, अगर उनके हाथ से आप फोन छीन लो तो बहुत गुस्सा हो जाएंगे, वायलेंट हो सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा दोस्त वगैरह नहीं बना पाएंगे, लोगों के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, बराबर से बात नहीं कर पाएंगे। तो ये सारे सोशल प्रॉब्लम्स इन बच्चों में डेवलप हो सकते हैं, ऑटिज्म जैसा बिहेवियर उनके अंदर दिख सकता है because of excessive use of phone.
ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर बोली है, Children who watch cartoon films may imitate the characters of those films. Imitate मतलब क्या? कॉपी। बच्चे कार्टून कैरेक्टर को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, कार्टून कैरेक्टर जैसा बनने की कोशिश करते हैं। अब मेरे जमाने में चलता था पोकेमॉन, आपने भी देखा होगा शायद, एंड सबको पोकेमॉन ट्रेनर बनना था, काफी क्रेज था उसका। तो उसके पीछे हमने बहुत सारे चीटोस खाए थे। चीटोस के पैकेट में पोकेमॉन कार्ड्स आते थे, टाइजोस आते थे, तो उसके लिए 300-400 पैकेट खाए थे चीटोस के, तब जाके पूरा वो बंडल बनाया था पोकेमॉन कार्ड्स का। फिर बेब्लेड का क्रेज था, ठीक है, किसी भी टॉय शॉप में चले जाओ, खिलौने की दुकान में, आपको सब जगह बेब्लेड दिखेगा, बच्चे खेल रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, ये एक क्रेज था। एंड फिर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो फाइट सीक्वेंस देख लेते हैं, मतलब हीरो विलन को मार रहा है तो बच्चा भी हीरो की तरह बनने की कोशिश करेगा, ठीक है, वो अपने छोटे भाई बहन को जाके मारेगा, दोस्तों को जाके मारेगा, पेरेंट्स को मारेगा। तो ये जो वायलेंट बिहेवियर होता है ना, वो भी बच्चे बहुत इजीली अडेप्ट कर लेते हैं, कॉपी करने की कोशिश करते हैं। This is one thing. And हमने वायलेंट गेम्स बहुत खेली हैं लाइफ में ना। Tendency and behaviour of the children who play games like virtual war, car race, जहां पे कार क्रैश हो रहा है, लोग मर रहे हैं, ऐसी सारी games, for example G T A 5, G T A San Andreas है, बहुत खेली है लाइफ में मैंने, मैंने खुद खेली है, ठीक है। Counter Strike Global Offensive, Counter Strike 1.6 है, कॉल ऑफ ड्यूटी है, मॉडर्न वॉरफेयर है, पबजी है, पबजी नहीं बोलेंगे, बीजीएमआई, नाम चेंज हो गया इसका। तो जो बच्चे ऐसी सारी वायलेंट गेम्स खेलते हैं उनका बिहेवियर धीरे धीरे नेगेटिव हो जाता है, ऐसा ये लोग टेक्स्ट बुक में बोल रहे हैं। I don't agree with that 100% because I am not negative, I am not at all a violent person. मुझे वायलेंस पसंद नहीं है, गेम्स खेलना पसंद है, लेकिन इन रियल लाइफ वायलेंस बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है मैं इसके साथ अग्री नहीं कर रहा हूं, लेकिन देयर इज वन थिंग, आपको एक बात बताता हूं, ऑन अ रेगुलर बेसिस अगर इतना सारा वायलेंस हम देखते हैं, ठीक है, लोग मर रहे हैं, लोग शूट हो रहे हैं, एक्सप्लोजन्स हो रहा है, ग्रेनेड फूट रहे हैं, कार क्रैश हो रहा है, तो ये वायलेंस अगर मैं डेली देख रहा हूं तो I become less sensitive towards those thing. उन चीजों से मुझे उतना फर्क नहीं पड़ेगा जितना पड़ना चाहिए, उन चीजों के तरफ मेरी सेंसिटिविटी कम हो जाती है। Are you, are you understanding मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? ठीक है, हम खुद नेगेटिव नहीं हो जाते हैं, लेकिन उन चीजों से हमें उतना फर्क नहीं पड़ता जितना पड़ना चाहिए। ये एक सच है, ठीक। एंड ये जो गेम्स होती है ना, games available on cell phone, computer, they are extremely time consuming. मैंने खुद घंटों बर्बाद किए हैं इसके पीछे, बहुत पूरा पूरा दिन खेला है, दिन का रात किया है, रात का दिन किया है, बहुत गेम्स खेली हैं, बहुत टाइम वेस्ट किया है इनके पीछे। And they can also cause economic loss. Economic loss मतलब क्या, पैसा बर्बाद हो सकता है यहाँ पर। ये जो गेम्स होती है ना, इनके अंदर होते हैं इन ऐप परचेजेस।
कोई भी चीज़ अगर अंदर आपको अपग्रेड करनी है, कुछ नया करना है, तो आपको पैसे देने पड़ेंगे, खरीदना पड़ेगा। एंड फिर काफ़ी सारी गैम्बलिंग वाली गेम्स होती हैं, तीन पत्ती, रमी सर्कल, कसिनो, ये वो, उन सब के अंदर भी पैसा लगाना पड़ता है, लोग पैसा हार भी जाते हैं। And games can also prove fatal. Fatal मतलब क्या, डेथ भी हो सकती है। अब एक गेम आई थी 2016 में, ब्लू व्हेल नाम की गेम थी। इस गेम में 50 टास्क दिए जाते थे, कुछ बेसिक टास्क थे, फिर कुछ सेल्फ हार्म, खुद को डैमेज करने वाले टास्क थे, and last task was to commit suicide. Game का ओरिजिन रशिया में था एंड काफी सारे बच्चों ने सुसाइड कमिट भी किया था गेम के अंदर, गेम खेलते खेलते। फिर तो गेम बैन हो गई, बहुत बड़ा क्या बोलते हैं, न्यूज़ में बतंगड़ भी हुआ था इसका। एंड जितने सारे इसके क्रिएटर्स थे, रशियन क्रिएटर्स, सबको अरेस्ट वगैरह किया, लेकिन actually people committed suicide while playing a game, तो ये भी हुआ है। And one more very important point, देखो इंटरनेट पे आपको अच्छा बुरा सब कुछ मिलने वाला है, पूरी दुनिया आपके मुट्ठी में है, जो देखना है देख सकते हो, जो करना है कर सकते हो। Information available on internet is used for viewing some inappropriate videos too. I am talking about porn, blue films. अब ये जो पॉर्न वीडियोस हैं, they are very easily accessible, बहुत इजीली दिख जाते हैं, मिल जाते हैं। थर्ड स्टैंडर्ड के, फोर्थ स्टैंडर्ड के, फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चे उनको इजीली एक्सेस कर पा रहे हैं and they are getting exposed at a very early age, very young age. And yes we know government ने बैन किया है, there is a governmental regulation over such media. Porn ban हुआ इंडिया में, लेकिन वो बैन करने के बाद भी इट इज स्टिल उतना ही easily accessible and available, and that is a very very big concern. ठीक है, एक और बात, अभी ना बीच में डेंजरस सिचुएशंस में, डेंजरस पोजीशन में सेल्फी लेने का बड़ा क्रेज आया था। ठीक है, people indulging in selfie, they are not aware about the world around and the risks. And काफी सारे डेथ्स भी हुए थे, काफी लोगों ने अपनी जान गंवाई थी because of taking selfie in a dangerous positions. And इसको एक वर्ड भी दिया गया, इसको सेल्फी साइड बोला है। ठीक है, इसको सेल्फी साइड बोला गया है। विकिपीडिया का आर्टिकल है, देख लो आप, list of selfie related injuries and deaths. And ये जो लिस्ट है ना, बहुत लंबी है, बहुत लंबी लिस्ट है। ड्राउनिंग से मर गए, डूब कर मर गए, ट्रेन के सामने सेल्फी ले रहे थे तो ट्रेन ने आके उड़ा दिया, कहीं पे से हाइट पे से वो लोग सेल्फी ले रहे थे तो गिर गए। तो ऐसे बहुत बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं जहां पे लोग सेल्फी ले रहे थे but they died because of taking selfie. अपना डिस्कशन थोड़ा सा डार्क हो जाएगा यहां पर। देखो, there is increasing competition to upload videos of road accidents instead of helping the victims. काफी बार सुनते हैं हम ये। राजस्थान की एक कहानी है, एक बाइक एक्सीडेंट हुआ था, तीन लोग रास्ते पे, they are bleeding, they are crying for help, लेकिन आजू बाजू में जितने लोग थे किसी ने कुछ भी हेल्प नहीं किया, फर्स्ट एड भी नहीं दिया, उठाकर हॉस्पिटल ले जाएंगे ऐसा भी नहीं किया। लोगों ने सेल्फीज खींची उनके साथ।
उनके फोटोज़ खींचे, एक्सीडेंट के फोटोज़ खींचे, सोशल मीडिया पे अपलोड किए, व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड किए। अल्टीमेटली तीनों लोग मर गए, लेकिन उनके फोटोज़ पोस्ट करने से एंड शेयर करने से क्या मिलेगा, क्या फ़ायदा हो जाएगा, लोग ऐसा क्यों करते हैं, I don't know. एक आर्टिकल मैं कल पढ़ रहा था, आपको पढ़ना है तो आप पॉज करके पढ़ो, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। यूके में, यूनाइटेड किंगडम में एक टावर है, ग्रेनफेल टावर, उसमें लग गई थी आग, बहुत सारे लोग जलकर मर गए थे। वहां पर एक बंदा था ओमेगा करके, वो डेड बॉडीज के फोटोज खींच रहा था। पहले दूर से खींच रहा था, फिर थोड़ा और नजदीक गया। बॉडी के ऊपर जो प्लास्टिक की शीट होती है वो शीट हटाई, बॉडीज के क्लोजअप फोटो खींचे एंड Facebook पे अपलोड किए। फिर बंदे को अरेस्ट किया गया ऑब्वियसली। अरेस्ट होने के बाद उसको पूछा क्यों अपलोड किया Facebook पे, तो भाई साहब के पास कोई जवाब नहीं है। लास्ट लाइन देखो, God knows what I was thinking in my head, मुझे नहीं पता, भगवान को पता मैं क्या सोच रहा था, it just happened, बस हो गया, नो एक्सप्लेनेशन, मेरे पास कोई जवाब नहीं है। Why would anyone do such a thing, लोग ऐसा क्यों करते हैं, उनके पास खुद के पास जवाब नहीं है। एक बात हुई। एक और प्रॉब्लम है, more and more people are committing suicide before a live online audience. काफी सारे केसेस आए थे बीच में, लोग अपना सुसाइड Facebook पर लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं। Basically people are sending messages to other people before committing suicide. इसके पीछे का रीजन एक ऐसा पता चला था कि ये जो लाइव स्ट्रीम लोग कर रहे हैं, it is a cry for help. मतलब जितने भी लोग वो लाइव स्ट्रीम देख रहे हैं उनमें से कुछ लोग हेल्प करेंगे, अथॉरिटीज को कॉल करेंगे, पुलिस को बुलाएंगे, हेल्पलाइन को कॉल करेंगे, है ना। जो बंदा सुसाइड कमिट कर रहा है उसकी कुछ हेल्प की जाएगी। ये थॉट प्रोसेस है लाइव स्ट्रीम के पीछे का। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ देखते रहते हैं, कुछ नहीं करते, they just watch and suicide हो गया, उसके बाद वो वीडियो शेयर किया जाता है, पोस्ट किया जाता है, रीअपलोड किया जाता है एंड लोग देखते भी हैं। Why do people choose to watch? लोग ऐसी चीजों को एंकरेज क्यों करते हैं? I don't know. ठीक है, people who send the video clips of suicidal acts, they are mentally ill, ऐसा आपके टेक्स्ट बुक में दिया है, लेकिन मैं ये शब्द यूज नहीं करूंगा mentally ill, it is very insensitive, I would call them disturb. ठीक है, जो भी लोग हैं डेड बॉडीज के फोटोज, फोटोज जो हैं वो शेयर कर रहे हैं, री अपलोड कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं, सुसाइड के वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, something is wrong with them, कुछ तो गड़बड़ है।
And if anybody out there, जितने भी लोग ये देख रहे हैं, if anybody is going through something tough, कोई भी प्रॉब्लम है लाइफ में, अगर आप डिप्रेस्ड हो, if you know someone who is going through something rough in their life, please reach out to them, बात करो उनसे, हेल्प देम, ठीक है। बहुत सारी हेल्पलाइंस अवेलेबल हैं and whatever you are going through you can overcome it, just be strong, ठीक। एंड वन लास्ट थिंग, इस बच्ची का वीडियो वायरल हो गया था। इसकी जो पेरेंट है या जो टीचर है वो इसको मार मार कर, मार मार कर 1 2 3 4 1 2 3 4 पढ़ा रही थी। इसका वीडियो वायरल हो गया था। फिर ऐसे और भी वीडियोस है जहां पर पेरेंट या टीचर बच्चे को मार मार कर उनको पढ़ा रहे हैं, ठीक है। So why are the video clips of parents threatening और hitting their children for not studying? These videos are very common and very viral on social media. इसके पीछे का एक रीजन है, अगर वीडियो वायरल होता है तो ज्यादा लोगों को पता चलेगा एंड उतना ही जल्दी उस पेरेंट को या फिर उस टीचर को ढूंढ सकते हैं एंड उनके अगेंस्ट कुछ एक्शन ली जा सकती है। That is one reason. And फिर कुछ लोग हैं सिर्फ मजे के लिए फॉरवर्ड कर रहे हैं। There is something wrong with those people and they need help. तो बात करते हैं अबाउट Stress management चैप्टर का लास्ट पार्ट। सुबह सुबह ग्राउंड में अगर आप जाते हो तो ऐसे कुछ लोग आपको मिलेंगे जो जोर जोर से हंस रहे हैं, ठीक है। Name of this newly popularised concept is called as laughter club. तो ये जो लोग हैं ये लोग लाफ्टर थेरेपी यूज कर रहे हैं। These people relieve their mental stress by laughing loudly. जोर से हंसने से इनका स्ट्रेस चला जाता है एंड दिस एक्चुअली वर्क्स। अगर मेरा पूरा दिन फ्रस्ट्रेटेड गया है, डिप्रेस्ड गया है, ठीक है, काफी सारे इश्यूज आए हैं पूरे दिन में, एंड अगर शाम को जाके मैं मेरे दोस्तों को मिलूं एंड आधा पौना घंटा बैठूं, हंसूं, तो मेरा पूरा दिन का स्ट्रेस निकल जाता है। Laughter therapy actually works. And देखो, you should establish proper communication with your friends. दोस्तों से बात करो, तुम्हारे पीयर्स जो हैं, क्लासमेट्स हैं, बैचमेट्स हैं, उनसे बात करो, cousins, teachers and more importantly parents. You should be able to communicate with them, उनसे बात करनी चाहिए, ठीक है। At the same time you can note down your feelings. तुम्हारा दुख, दर्द, इमोशन, फीलिंग सब कुछ अगर एक डायरी में लिख दोगे ना तो भी तुम्हारा स्ट्रेस रिलीव हो सकता है। होता है, किया है हमने, डायरी भी मेंटेन की थी, इट हेल्प्स, ठीक है। वैसे ही काफ़ी सारी हॉबीज हैं जो तुम डेवलप कर सकते हो। मटीरियल कलेक्शन, लोग स्टैम्प्स कलेक्ट करते हैं, कॉइन्स कलेक्ट कर सकते हैं, पत्थर कलेक्ट करते हैं, शंख कलेक्ट करते हैं, है ना। जो तुमको चाहे, जो चाहिए वो तुम कलेक्ट कर सकते हो। वैसे ही फोटोग्राफी करते हैं लोग, रीडिंग, नॉवेल्स वगैरह पढ़ते हैं, मैं खुद पढ़ता हूँ। कुकिंग ये मुझे नहीं आती एक्सेप्ट मैगी। स्कल्पचरिंग, वो लास्ट फोटो है ना नीचे वाला, वो क्या कर रहा है, स्कल्पचर बना रहा है।
फिर लोग पॉटरी भी करते हैं, मटका वगैरह बनाते हैं, ये भी एक हॉबी होती है लोगों की। ड्राइंग करते हैं लोग, रंगोली बनाते हैं, नाचते हैं। तो ये सारी हॉबीज आपको स्ट्रेस रिलीव करने में हेल्प करती हैं। At the same time they will help you to properly utilize the free hours. तुम्हारा जो फ्री आवर्स है, फ्री टाइम है, जो तुम सोने में या फोन में बर्बाद कर रहे हो, उसको तुम अच्छे से यूज कर सकते हो if you have any of these hobbies, बराबर। फिर learning and listening to music, गाना सुनने से या फिर कोई इंस्ट्रूमेंट सीखने से या फिर सिंगिंग करने से तुम्हारा स्ट्रेस चला जाएगा। It will drive away your stress. For example, of course I play guitar, काफी देखे होंगे तुम लोगों ने। तो कभी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आता है तो सब काम वाम छोड़ के I just pick up my guitar, आधा घंटा बजाता हूँ, शांत हो जाता हूँ, थोड़ा खुद को शांत करता हूँ, फिर I go back to my work. ठीक, music has the power of changing your mindset. तुम कैसा गाना सुन रहे हो उस गाने के हिसाब से तुम्हारा मूड चेंज हो जाता है, ये भी आपने एक्सपीरियंस किया होगा। ठीक है, then importance of outdoor games is unparalleled. Outdoor games का कोई तोड़ नहीं है एंड बाहर खेलने से काफी सारे बेनिफिट्स हैं। सबसे पहला आपका फिजिकल एक्सरसाइज हो रहा है एंड फिर जो लोग कोचिंग के लिए जाते हैं, क्रिकेट कोचिंग में जाते हैं, फुटबॉल कोचिंग में जाते हैं, उनका डिसिप्लिन इंप्रूव होता है। टाइम पर पहुंचना है, शेड्यूल फॉलो करना है, रूटीन फॉलो करना है, डाइट इंप्रूव करना है, तो एक डिसिप्लिन आ जाता है लाइफ में। टीम में खेलते हैं तो हम लोगों से मिलेंगे तो इंटरेक्शन होगा एंड एक यूनिटी आ जाएगी ना, एक टेंडेंसी ऑफ यूनिटी, एकता। एंड ऑफ कोर्स तुम्हारा loneliness will be driven away, अकेलापन चला जाएगा। ठीक है, रेगुलर एक्सरसाइज करो, मसाज लेने जाओ, स्पा में जाओ, यहां पर भी तुम्हारा स्ट्रेस जो है वो रिलीव हो सकता है। ठीक, योगा के बारे में सबने सुना है। Yoga is not limited to asana and pranayama. Yoga में सिर्फ आसन और प्राणायाम नहीं होता, उसके अलावा एक डिसिप्लिन होता है लाइफ में। Balanced and good food and meditation, ये सारी चीजें योगा के अंदर इंक्लूड होती हैं। And meditation is very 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 helpful. Meditation से आपका कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है। अगर आप स्टूडेंट हो, दिन का सिर्फ 10 मिनट भी अगर आप मेडिटेट करते हो तो आपका कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा इंप्रूव होता है एंड लंबे समय तक आप पढ़ सकते हो, जो पढ़ा है वो लंबे समय तक याद रख सकते हो। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं यहां पर। Okay, and one last thing, deliberate inculcation of characters. मतलब अगर आप अपने अंदर कुछ कैरेक्टर्स डेवलप करते हो, सच एज टाइम मैनेजमेंट, अगर आप सारे काम अपने टाइम पर कर रहे हो, आपने अगर प्लानिंग, प्रॉपर प्लानिंग सीख ली है, दिन को कैसे प्लान करना है, वीक को कैसे प्लान करना है, मंथ को कैसे प्लान करना है, ये भी कैरेक्टर अपने डेवलप कर लिया अपने आप अपने अंदर। एंड एक डिसीजन मेकिंग का कैरेक्टर होता है कि कौन सा डिसीजन किस तरह लेना है, ठीक है, प्रॉपर डिसीजन कैसे लिया जाए, ये भी एक कैरेक्टर होता है। अगर आपने ये सारे कैरेक्टर्स अपने अंदर डेवलप कर लिए, मतलब आपका personality socially strong and ideal हो जाएगा, आपका पर्सनालिटी इंप्रूव हो जाएगा।
ठीक, यहां तक बात समझ में आ गई। Last but not the least बात करते हैं about a few NGOs, non governmental organisations, जो बच्चों को और स्टूडेंट्स को अपनी लाइफ इंप्रूव करने में हेल्प कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं about unified movement against tobacco. अब ये जो मूवमेंट है ये 45 अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने स्टार्ट करी हुई है। This movement has been started by 45 different well known organisations such as WHO, World Health Organization and हमारा प्यारा टाटा ट्रस्ट। अब ये मूवमेंट क्या करती है? This movement is active for controlling tobacco consumption. तंबाकू का कंजम्पशन को कंट्रोल कर रही है and it is also providing guidance to activist against tobacco. Activist मतलब क्या? कार्यकर्ता। इस मूवमेंट के जो कार्यकर्ता हैं उनको गाइडेंस दिया, दिया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है टू फाइट अगेंस्ट टोबैको। ठीक, चलो फिर बात करते हैं सलाम मुंबई फाउंडेशन के बारे में, better known as Salaam Bombay Foundation. अब ये सलाम बॉम्बे फाउंडेशन क्या करता है? This organisation runs programs in various schools in Mumbai. ये मुंबई के अलग-अलग स्कूल्स के अंदर एक्टिव है and it empowers the children living in slum areas. जो स्लम एरिया के बच्चे होते हैं उनको हेल्प किया जाता है in the field of education, sports, arts and business. ठीक, अच्छा, this organisation encourages the children to take education. बच्चों को एजुकेशन लेने के लिए प्रोत्साहन दिया जाता है by helping them to improve their health and lifestyle. बच्चों का हेल्थ एंड उनका लाइफस्टाइल इंप्रूव करने में भी हेल्प किया जाता है, बराबर। Now this trust has made some districts in Maharashtra completely tobacco free. Maharashtra की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स कंप्लीटली टोबैको फ्री हो चुकी हैं because of their hard work and ये ऑर्गेनाइजेशन 2002 से एक्टिव है and the organisation is working with various schools in urban. Urban मतलब क्या? सिटीज। सिटीज में जो स्कूल्स हैं उनके साथ ये लोग काम कर रहे हैं and even in rural areas for making the society tobacco free. अब आप पूछोगे कितने स्कूल्स में एक्टिव है? सुनो, this program is being implemented with the help of government in about 200 schools in Mumbai. Mumbai के 200 स्कूल के अंदर ये लोग एक्टिव हैं, इनका प्रोग्राम इंप्लीमेंट हो चुका है एंड पूरे महाराष्ट्र में 14,000 स्कूल्स के अंदर ये लोग एक्टिव हैं एंड सोसाइटी को टोबैको फ्री बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक, अच्छा, the oath of freedom from tobacco is taken in every school as per the government letter. जो भी बच्चे होते हैं वो लोग शपथ लेते हैं कि we are free from tobacco, हम टोबैको मुक्त हैं according to the government letter.
तो यहाँ होता है ख़त्म हमारा आज का कार्यक्रम, हमारा Lecture 2, हमारा चैप्टर SOCIAL HEALTH। काफ़ी सारी चीज़ें बतानी थी, वो मैंने बताई हैं आपको, एंड आई होप उन चीज़ों को अच्छी तरह पोर्ट्रे कर पाया हूँ, अच्छी तरह डिलीवर कर पाया हूँ। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। And thank you so much for watching. Of course lecture के एंड में पीछे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वो सॉल्व करना ज़रूर हेल्प होगी आपको एग्जाम में। And peace out.